जो महत्वपूर्ण बात है, जब से ये भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई शुरू की है और अनशन पर बैठा था, उसके बाद सवाल उठाए तो देश भर से कई अन्ना जी के समय के जो लोग जुड़े हुए थे और छोड़कर चले गए थे आंदोलन, उनके फोन आ रहे हैं। कई लोग मिलने के लिए आए। कल देर रात तक इंडिया अगेंस्ट करप्शन के कुछ पुराने साथियों के साथ मीटिंग चलती रही और ये समझ में आया कि सब लोग जुड़ना चाहते हैं। एक एक करके बहुत सारे कार्यकर्ता और वॉलंटियर पार्टी छोड़कर चले गए। कुछ लोग उदास होकर घर में बैठ गए। कुछ लोगों की आंखें विधानसभा चुनाव के दौरान ही खुल गई थी। कुछ लोगों की आंखें नगर निगम चुनाव के दौरान खुली। कुछ मेरे जैसे लेट लतीफ हैं जिनकी आंखें अब खुली हैं और कुछ और लोग हैं जिनकी आंखें आने वाले समय में इन सारे सबूतों को देख के खुल रही हैं। एक अपील और एक प्रार्थना सब लोगों के नाम आज करने जा रहा हूं। अन्ना आंदोलन के सभी साथियों से ये अपील है। चार सौ अंठानवे लोग अन्ना जी के आंदोलन के समय अनशन पर बैठे थे। उन सभी चार सौ अंठानवे लोगों से ये अपील है, प्रार्थना है। इंडिया अगेंस्ट करप्शन के अपने सभी पुराने साथी जो कॉमनवेल्थ घोटाले के खिलाफ लड़े थे, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़े थे, दिल्ली के पूरे आंदोलन को दिल्ली के कोने कोने से जिन्होंने व्यवस्था संभाली थी, कैंडल लाइट मार्च करने की, भोजन की व्यवस्था संभाली थी, जिन्होंने इस दिल्ली के आंदोलन को दुनिया भर तक पहुंचाया था, उन सभी से, पार्टी से जो लोग निराश होकर अपने घर में बैठ गए हैं कार्यकर्ता, हर विधानसभा में ऐसे कार्यकर्ता हैं जो निराश और जिन्होंने अपने काम धंधे नौकरी छोड़ी थी, उन सभी से ये अपील कर रहा हूं। विधानसभा और नगर निगम के चुनावों में धांधली और टिकट के बंटवारे में गड़बड़ी के कारण जो लोग पार्टी छोड़कर बैठ गए हैं, उनसे ये अपील कर रहा हूं। ऐसे सभी साथी और कार्यकर्ता जो ये जानते हैं और मानते हैं कि विभव कुमार, आशीष तलवार, संजय सिंह, दुर्गेश पाठक, दिलीप पांडे इत्यादि ने इस पार्टी को हाईजैक कर लिया है और ये अपने इशारे पर पार्टी चलाते हैं, जनता और कार्यकर्ताओं से पार्टी दूर हो गई है। ऐसे सभी लोगों से जो ये जानते हैं उनसे ये अपील कर रहा हूं कि छोड़ना नहीं है, छीनना है। ये हमारी पार्टी है, इस पार्टी को, इस आंदोलन को हम लोगों ने बनाया है। ज्यादातर लोगों ने निराश होकर, हताश होकर दो विकल्प चुने, या तो आम आदमी पार्टी छोड़ दी और या अपने घर बैठ गए शांत होकर चुपचाप निराश होकर। लेकिन अब समय आ गया है कि जब इस आंदोलन को हमने बनाया है, इस पार्टी को हमने बनाया है, इस पे अपना हक साबित करें और ये बताएं कि चार पांच भ्रष्टाचारी लोगों को इस पार्टी से निकलना होगा। ये ईमानदार लोगों की पार्टी थी, यहाँ बेईमानों के लिए कोई जगह नहीं है। एक बात और मैं कहना चाहता हूं, माफी मांगना चाहता हूं। ऐसे बहुत सारे लोगों से जब वो पार्टी छोड़ रहे थे तो मैं भी अंधभक्त होकर खड़ा हुआ था Arvind Kejriwal की ढाल बनके। खास तौर पे मैं Prashant Bhushan जी से हाथ जोड़कर माफी मांगना चाहता हूं, YOgendra Yadav जी से हाथ जोड़कर माफी मांगना चाहता हूं, अपने सभी साथियों से जो ये बोल रहे थे कि पार्टी में भ्रष्टाचार हो रहा है, जो ये कह रहे थे कि यहाँ पे अब गलत काम होने लगे हैं, और हमने उनकी बात नहीं मानी। Arvind Kejriwal जी के इशारे पर मैंने कुछ अमर्यादित तौर पर भी भाषा का इस्तेमाल किया कुछ पुराने साथियों के लिए। उन सबसे आज सबके सामने, देश के सामने हाथ जोड़कर माफी मांगना चाहता हूं और ये कहना चाहता हूं कि आम आदमी पार्टी को बचाने के लिए इस आंदोलन को, ऐसे आंदोलन बरसों बरसों में कभी एक बार खड़े होते हैं, केवल दो चार लोगों के भ्रष्ट होने के कारण आंदोलन खत्म नहीं होना चाहिए। आप सबसे लेट्स क्लीन अप, आओ आम आदमी पार्टी को साफ करें, आम आदमी पार्टी से भ्रष्टाचारियों को दूर करें। और एक अभियान शुरू कर रहे हैं आज से, लेट्स क्लीन आप में जो भी कार्यकर्ता जुड़ना चाहते हैं, जो भी चाहते हैं कि आम आदमी पार्टी अब स्वच्छ हो, उन सबको एक अपील की एक ये मिस कॉल इस नंबर पे आप करें, जिस नंबर पे हम सब लोग जुड़ सकते हैं। ये नंबर है seven eight six three zero three seven three double zero, seven eight six three zero three seven three double zero. एक विचार मेरे मन में और आ रहा है, क्या अब समय आ गया है राइट टू रिकॉल का? क्या अब समय आ गया है कि दिल्ली की जनता ये फैसला करे कि ये लोग कुर्सी पर रहेंगे या नहीं रहेंगे? ये मेरे मन में विचार है। आप सब जब इस नंबर पे मिस कॉल करेंगे तो हम एक मीटिंग बुलाएंगे, उस मीटिंग में इन विकल्पों पर भी चर्चा करेंगे और अपने सभी पुराने साथियों का मार्गदर्शन लेकर यह निश्चित करेंगे कि आगे की रास्ता किस दिशा में जाना चाहिए। तो ये एक अपील थी जो आज सबसे करना चाहता था। अब बात है संजय सिंह जी और आशुतोष जी के विदेशी दौरों की। पिछले कई दिनों से मैं दस्तावेज और तथ्य और डॉक्यूमेंट सामने रख रहा हूं कि Arvind Kejriwal जी की नॉलेज में हवाला का पैसा था। हेम प्रकाश का लेटर उन्होंने उस दिन जानबूझकर छुपाया था और मुकेश कुमार को सामने लेके आए। जिस दिन मैंने मुकेश कुमार का भांडा फोड़ा उस दिन से मुकेश कुमार का ही सामने नहीं आया और उस दिन के बाद से Arvind Kejriwal जी ने कोई ट्वीट नहीं की कि पैसा कहां से आया है। आज मैंने पांच नेताओं के विदेशी दौरों की जानकारी मांगी थी, राघव चड्ढा की, सत्येंद्र जैन की, आशीष खेतान की, संजय सिंह की। इन सब की जो मैंने जानकारी मांगी, एक भी जानकारी देश को नहीं दी गई। मेरे को यह डर था कि जैसे ये जानकारी सामने आएगी Arvind Kejriwal जी को देश छोड़कर भागना पड़ेगा, इतनी खतरनाक जानकारी निकलेगी। एक छोटी सी जानकारी सामने आई कि संजय सिंह जी और आशुतोष जी को रशिया शीतल प्रसाद सिंह नामक व्यक्ति लेकर गए। उन्होंने इनकी पूरी यात्रा स्पॉन्सर की रशिया की। संजय सिंह जी ने खुद इंटरव्यू देकर यह बात बोली। उसके बाद शीतल प्रसाद सिंह भी टीवी पर आए और उन्होंने कहा कि हाँ, उन्होंने संजय सिंह जी को रशिया ले जाने के पैसे दिए थे। मैं Arvind Kejriwal जी से ओपन कुछ सवाल पूछना चाहता हूं इस यात्रा के बारे में।
पहला सवाल है, पहले मैं पढ़ देता हूं, उसके बाद। आदरणीय अरविंद जी, मैंने पांच नेताओं की विदेश यात्राओं के बारे में जानकारी सार्वजनिक करने की मांग की थी। हमेशा हर चीज जनता के सामने रखने की बात करने वाले सभी लोग उसी दिन से चुप्पी लगाकर बैठे हुए हैं। लोग तो यहां तक कहने लगे हैं कि अगर इन विदेश यात्राओं के डिटेल्स और किसके पैसों से ये यात्राएं हुई ये जनता को पता लग गया तो शायद आपको देश छोड़कर भागना पड़ जाए। क्यों नहीं की जाती ये जानकारियां सार्वजनिक, इसका एहसास अब सभी लोगों को होने लगा है। हर बार मैं तथ्यों और डॉक्यूमेंट्स के साथ हवाला और काले धन का सबूत देता हूं और हर बार आप चुप लगा के बैठ जाते हो या मेरे को बीजेपी का एजेंट कहने लगते हो, किसी सवाल का जवाब नहीं देते। आज मैं कुछ सवाल सारे देश के सामने पूछ रहा हूं। क्या Arvind Kejriwal जी को शीतल सिंह जी के बारे में पता है जिन्होंने संजय सिंह व आशुतोष की रशिया की यात्रा स्पॉन्सर की?